नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और मेरे साथ बात करने के लिए दीदी मां है। आप बोलेंगे दीदी मां, ये साध्वी है, साध्वी रीताम्बरा इनका नाम है और राम मंदिर के आंदोलन में बखूबी शामिल रही। और जब अब रामलला का दिव्य भव्य मंदिर बन रहा है, वो हमारे स्टूडियोज में मौजूद है। साध्वी जी, आपका अभिनंदन है न्यूज़ 18 के मंच पर।
धन्यवाद अमीश, बहुत बहुत धन्यवाद।
मेरा पहला सवाल तो यही है कि मंदिर आंदोलन के दौरान लिया गया राम मंदिर का प्रण 31 वर्षों बाद पूर्ण हो रहा है। यह सवाल अगर मैं पूछूं आपको कैसा लग रहा है तो ये नाइंसाफी होगी, <laughs> लेकिन आपने सोचा था कि ये हो जाएगा 31 साल पहले?
बिल्कुल अमीश, सोचा था कि संकल्प अगर विकल्प रहित हो तो फिर वो सिद्धि के दरवाजे पे पहुंचा देता है। और ये भी सोचा था कि तप व्यर्थ नहीं जाता, साधना न व्यर्थ कभी जाती, चलकर ही मंजिल मिल पाती, फिर क्या बदली क्या घाम है, चलना ही अपना काम है। और ये चलना तब संभव होता है अमीश जब ये दृढ़ निश्चय होता है कि मंजिल मिलेगी।
जी।
इसीलिए वो जो चरण थे, धूल धूसरित हुए, छालों से भरे, रक्त रंजित हुए, थके भी हारे भी, लेकिन एक चित्त में लगन थी कि ये रवानी तब तक चलनी है, ये प्रवाह तब तक रहना है जब तक मंजिल नहीं मिल जाती। और अब हम 22 जनवरी को हमारे राम जी अयोध्या आ रहे हैं और हम सब लोग भारी आनंद में। आपने सही कहा कि ये, ये अन्याय हो जाएगा, कैसा लग रहा है, क्योंकि अमीश क्या होता है ना, गूंगा गुड़ खा ले पर उसका स्वाद कैसे बताए।
जी।
धनियों के तो धन है लाखों, मुझ, मुझ निर्धन के धन बस तुम हो। कोई पहने मानिक माल, कोई लाल जड़ावे, कोई रचे महावर मेहंदी मोतियन मांग भरावे। सोने वाले चांदी वाले पानी वाले पीतल वाले, तन के तो सौ सौ श्रृंगार हैं, मन के आभूषण बस तुम हो। तो संतों का धन तो राम जी ही है, राम जी का नाम है।
साध्वी जी, राम मंदिर आंदोलन से आपका जुड़ाव कैसे हुआ, ये इस समय आज की पीढ़ी आपसे ज़रूर जानना चाहेगी, क्योंकि शायद आज जो लोग 20 साल के हैं, 22 साल के हैं, 25 साल के हैं, उनका तो जन्म भी नहीं हुआ था, वो ज़रूर जानना चाहेंगे। और मैं चाहता हूँ व्यूअर इसको रिकॉर्ड करें, आपका जुड़ाव कैसे हुआ, कैसे आप इतनी युवा अवस्था में आप राम मंदिर के आंदोलन के साथ जुड़ गई, क्या था वो अनुभव?
राम जन्मभूमि का जब आंदोलन प्रारंभ हुआ अमीश, मैंने सरयू का जल हाथ में लेके शपथ ली कि हे सरयू मैया, मेरा तन मन धन मेरा सर्वस्व राम जन्मभूमि के लिए, राम जन्मभूमि मुक्ति आंदोलन के लिए समर्पित है।
जी।
और बस वो संकल्प और उस संकल्प ने फिर संघर्ष की सामर्थ्य दे दी। और आपको मालूम है वो समय तो ऐसा था कि अपने को हिंदू कहना सांप्रदायिक जो है वो टीका लगा दिया जाता था, उस पर टिप्पणियां होती थी, वातावरण बहुत प्रतिकूल था। लेकिन अमीश एक बात दिल को लगती थी कि जब लक्ष्मण ने कहा राम जी से कि राम भैया देखो सोने की लंका कितनी सुंदर है, तब राम जी ने कहा लखन भैया लंका सुंदर होगी पर मेरी दृष्टि में जननी और जन्मभूमि से सुंदर कुछ नहीं हो सकता।
जी। इतनी लंबी लड़ाई लड़ी लड़ाई लड़ी गई, साढ़े पाँच सौ वर्षों की ये लड़ाई थी, पचास वर्षों की कोर्ट की लड़ाई थी। कभी मन में आया कि रामलला को खुद खड़े होकर कोर्ट में कहना पड़ रहा है कि मैं वहां, मेरा जन्म वहां हुआ, क्योंकि खुद रामलला जो थे आ, वो कोर्ट में पक्षधर थे अपने। क्या आपको लगता है कभी मन में आया कि ये हिंदुस्तान में ही हम रह रहे हैं या कोई और मुल्क है?
ये सारी पीड़ाएं, ये सारी वेदना तो रही कि भाई देखो अपने ही देश में राम जन्मभूमि के लिए 500 साल लड़ना पड़े।
जी जी।
इससे समझ में आता है कि अपने ही घर में शरणार्थी होकर जीने का या फिर उपेक्षित होकर जीने का दर्द क्या होता है।
ले, लेकिन एक क्रिटिकल क्वेश्चन मेरा है आपसे साध्वी जी कि बीजेपी पे आरोप लग रहा है कि ये श्रेय लेना चाह रहे हैं, नरेंद्र मोदी पर, amit shah पर, इन सब पे आरोप लग रहा है, जेपी नड्डा पर कि ये लोग क्रेडिट लेना चाह रहे हैं, ये क्रेडिट की भूखी है बीजेपी। असल में, क्योंकि आपसे बेहतर इसका जवाब कोई नहीं देगा, श्रेय किसको मिलना चाहिए इसका?
अमित, श्रेय तो सबको है, उनको भी है जो कार सेवकों ने बलिदान दिया। सबसे पहला श्रेय तो उनको है ना, जो माताओं ने अपने अंगूठे के रक्त से अपनी संतानों के माथे पे तिलक किया। अमिश, कि जा पुत्र तू अगर राम के काम आ जाएगा तो मैं धन्य हो जाऊंगी। श्रेय तो उनको जाना चाहिए ना जिन्होंने मांग के सिंदूर न्योछावर किए हैं, उनको भी तो श्रेय जाता है ना जो उन भाइयों को खो चुकी हैं बहनें, जिन कलाइयों पे वो रक्षा सूत्र बांधती रही।
कोठारी बंधु,
तो ये ये और बाकी रही भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी के तो श्री लाल कृष्ण आडवाणी जी राम रथ लेकर निकले थे, उन्होंने कितना बड़ा आंदोलन को समर्थन दिया। बाकी गालियां दे रहे थे, प्रतिबंध लगा रहे थे, कोस रहे थे और वितंडावाद कर रहे थे। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे उस समय श्री लाल कृष्ण आडवाणी, और राम रथ लेकर निकले थे, इसलिए उनको भी श्रेय जाना चाहिए। और फिर सबसे बड़ी बात है अमीश, जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भूमि पूजन के समय रामलला के सामने दंडवत प्रणाम किया, क्या दृश्य था वो, क्या दृश्य था।
वो तस्वीर है मेरे पास, मैं दिखाता हूं जी।
देवता पुष्प वृष्टि कर रहे थे। हमने हमने बहुत दंश झेले हैं अमीश। इस देश के अंदर राजनीतिक गुलामियां रही होंगी, पर कभी भी भारतीयों ने अपनी चेतना को गुलाम नहीं होने दिया।
क्या आपको लगता है कि आपको यकीन था कि एक दिन देश का प्रधानमंत्री आकर, जो लाल कृष्ण आडवाणी के रथ का सारथी बना था, वो नरेंद्र मोदी आकर दंडवत प्रणाम करेगा और वो प्रधानमंत्री होगा।
अमीश, ये माँ भारती है ना, ये चिन्मयी सत्ता है, ये खाली भूमि का टुकड़ा नहीं है। और हम लोग तो बहुत सालों पहले कहते थे कि लोकसभा बासंती चोला पहन के जिस दिन आएगी, गली गली मेरे भारत की वृंदावन हो जाएगी। क्योंकि देश के प्रधानमंत्री संस्कारों की पाठशाला में से निकलकर बाहर आए हैं और वो भारत को समझते हैं, भारतीय जन के मन को समझते हैं।
जी।
और सबसे बड़ी बात है कि अयोध्या में तो कोई प्रधानमंत्री गया नहीं अमीश, ये तो पहले देश के प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने सनातनियों के चित्त को छू लिया है। जब वहां दंडवत प्रणाम किया उन्होंने, तो माँ भारती जो भारत भूमि है उसका ऐसा पुत्र जिसने भारत की परंपरा का सम्मान करके इतना अद्भुत दृश्य उपस्थित कर दिया। हमारे पास तो शब्द नहीं थे अमीश, हम तो झूम रहे थे, आह्लादित थे, आनंदित थे, क्योंकि इसी दिन को देखने के लिए आंखें तरस रही थी।
मंदिर निर्माण के लिए आपने अपने पराये किसी को कभी नहीं बख्शा, ये मैंने आपके बयानों को जो पढ़ा। और 2014 में जब मोदी सरकार बनने के बाद आपने कहा था कि राम रहेंगे टाट में, भक्त रहेंगे ठाट से, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब ये मंदिर बन रहा है, 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होगी, आपकी विशेष तैयारी क्या है?
हमारी विशेष तैयारी तो कुछ समझ ही नहीं आ रही, क्योंकि समझ ही नहीं आ रहा कि कैसे कैसे उन क्षणों का दर्शन करेंगे। पूरा देश उसको अपनी आंखों से उस दृश्य को देखेगा।
जी।
तो मुझे तो लगता है कि आप मुझसे पूछ रहे हो तो मैं सोच रही हूँ वो एक शब्द है ना, अचंभित हूँ, विस्मित हूँ, आनंदित हूँ, आह्लादित हूँ, भीतर से मौन भी हूँ, कुछ मुखर होने को भी दिल चाहता है, कहना चाहती हूँ, कह नहीं पाती हूँ, पर कहे बिना रह भी नहीं पाती हूँ, ऐसा अनुभव हो रहा है।
जब कार सेवकों पर गोली चली उस दिन जब आपको पता लगा, क्योंकि टेक्नोलॉजी का युग नहीं था, जब वो जानकारी मिली कि कार सेवकों पर गोली चली है और उस समय के लोग कहते हैं कि सरयू लाल कर दी गई थी, 300 से ज़्यादा कार सेवकों की को गोली लगी थी, उनकी हत्या हो गई थी और सरकारी रिकॉर्ड में शायद 16 है या 24 है जो मुझे ध्यान में आ रहा है। क्या कहना चाहती है उस पल को याद करके?
हमेशा हम तो उस समय जब वहाँ से निकले अयोध्या के लिए तो हम भेष बदल के निकले, लेकिन कानपुर में पुलिस ने हमको पकड़ लिया था और फतेहपुर जेल में कैद कर दिया था। लेकिन आप देखो कि रामचंद्र परमहंस जी महाराज दिगंबर अखाड़े की छत जो थी उस पे स्वामी वामदेव जी महाराज और पांचजन्य के पहले संपादक भानु प्रताप शुक्ल जी और भी संत, विरक्त संत खड़े थे।
जी। जी।
अपनी आंखों के सामने अपनी संतानों के इस उत्सर्ग को देखना कितनी पीड़ा देता है, कितना दुख देता है। तो ऐसे विरक्त संतों की आत्मा और उसमें जब व्याकुल आत्मा, पीड़ित आत्मा में से जब आह निकलती है ना अमिश, तो वो बड़े बड़ों को ले डूबती है, क्योंकि वो वो ऐसे निहत्थे कार सेवक थे जो सिर्फ राम जी के लिए अयोध्या आए थे, उनकी छाती पे गोलियां उतारी गई। सरयू का जल कितना रोया होगा, अयोध्या की गलियां कितनी उस समय व्याकुल हुई होंगी, उसकी कल्पना करके भी हमारी आत्मा सिहर जाती थी। लेकिन आप जानते हो अमिश, पुष्प तो बहुत खिलते हैं, मुरझा भी जाते हैं, जो भगवान के चरणों में चढ़ जाता है हम उसको सार्थक मानते हैं। लेकिन इस तरह का बर्ताव राजनेता करेंगे ये कभी कल्पना नहीं थी। और उसने चित्त को इतना व्याकुल रखा। और मैं तो अमिश सच बताऊं, मेरे उस विषाद को, उस दुख को अगर मैं वात्सल्य की सृष्टि खड़ी करने में ना लगती तो शायद बहुत गहरे अवसाद में चली जाती।
आपको याद है जब गुम्बद गिराया गया, आपको वो वक्त याद है, उस पर आप क्या कहना चाहती हैं? क्योंकि उस विषय को लेकर भी कल्याण सिंह की सरकार तो चली गई थी और तत्कालीन गृह मंत्री चौहान साहब ने उन्हें फ़ोन किया था कि क्या हालात हैं, तो उन्होंने बोला हालात तो ये है कि गुम्बद में डैमेज हो गया है लेकिन मैं गोली नहीं चलाऊंगा। क्या आपको लगता है उस समय जो हालात बने थे और कल्याण सिंह की सरकार चली गई थी, बीजेपी की तीन सरकारें और बर्खास्त कर दी गई थी?
अमिश, उन्होंने बहुत सुंदर बात कही थी कि मैं श्री राम जी के लिए हजारों सत्ताएं न्यौछावर कर सकता हूं। कुछ लोग ऐसे होते हैं अमिश जी जिनके लिए सत्ता साधन होती है, साध्य नहीं होती। सत्ता का सत्य ये है कि वो साधन हो और सत्य को समर्पित हो। एक एक कार सेवकों के भीतर जैसे पवन पुत्र हनुमान प्रवेश कर गए हों, वो कोई योजना के अंतर्गत नहीं हुआ, वो नियति के द्वारा निश्चित था। कैसे कार सेवक राघव के रणंजय बन गए और माधव के धनंजय बन गए। जो कील अवध के सीने में सदियों से पड़ी कसकती थी और लज्जित थी पीढ़ी दर पीढ़ी, जीवन को शाप समझती थी, ऐसी तो दशा थी। लेकिन वो घटना घटी और उसके बाद उसके, उसकी भूमि के अंदर मंदिर के साक्ष्य प्रकट हो गए। राम जी की लीला थी। और मैं तो अमिश जी सदैव एक ही बात कहती हूँ कि राम जी करा रहे हैं, राम जी का काम है, राम जी के काम में काहे का विराम है, जिंदा रहे तो जग जीवन ललाम है, मर भी गए तो रहने को स्वर्ग धाम है, हमको तो काम बस राम जी के काम से, और राम जी का मंदिर बनेगा धूमधाम से। ये वो संकल्प, विकल्प रहित संकल्प, और आज हम हैं सिद्धि के द्वार पर।
जी, लेकिन एक दौर था आप पे भी बड़े सारे केस थे, आपको भी पुलिस लेने पहुंच गई थी और आपने छत से छलांग मारी थी, ये कहानी भी पढ़ी है हमने।
हाँ जी अमिश, ये ऐसी कहानियां तो इतनी ज़्यादा हैं। ललितपुर के अंदर मुझे जो है पुलिस पकड़ने आ गई और संगठन की ये निर्णय था कि पुलिस ना पकड़ पाए और जागरण करना है तो कैसे कितना बचना पड़ता था। मैंने उस घर के अंदर साड़ी पहनी और घूंघट निकाला, एक साल का बच्चा गोदी में उठाया, एक किलोमीटर पैदल पुलिस के बीच में से निकल गई और बाद में कार्यकर्ताओं के द्वारा वो बच्चे को उसके घर पहुंचाया और मैं अगली सभा में पहुंच गई।
जी।
ये कानपुर
तो उस बच्चे से कभी मुलाकात हुई, बोला तुम्हारा भी योगदान है राम?
हाँ, उस बच्चे से मुलाकात हुई, उसकी माँ ने बताया कि तू साध्वी की गोद में चढ़ के उनका रक्षा कवच बन गया था।
शफीकुर रहमान बर्क जो कि समाजवादी पार्टी के बहुत सीनियर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, सबसे सीनियर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उनके बड़े नेता हैं, वो कह रहे हैं कि गम का दिन बनाएगा मुसलमान जिस दिन राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होगी।
मुझे लगता है नेताओं को गम होगा, लेकिन आम जनता सब जानती है कि जन्मभूमि राम जी की है और उनको उनका अधिकार मिल रहा है।
जी, लेकिन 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 मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि सैम पित्रोदा हैं, गांधी परिवार के बेहद करीबी, उन्होंने बोला कि मुझे बहुत देख के पीड़ा हो रही है कि भारत का प्रधानमंत्री मंदिरों में जा रहा है और पूरा देश जो है वो सिर्फ राम मंदिर के नाम पर अटक गया है।
ये भी तो देखो आप, नहीं, राम मंदिर हमारी ये ऊर्जा है, हमारी प्रेरणा है। राम हमारी सक्रियता है अमिश जी, राम हमारे सर्वे भवन्तु सुखिना की भावना है।
राम मंदिर के में प्राण प्रतिष्ठा प्रधानमंत्री मोदी को नहीं करनी चाहिए। विपक्ष के कई नेता, congress के नेता, सपा के नेता और कई पॉलिटिकल पार्टी के नेता, उद्धव ठाकरे की पार्टी के नेता, तमाम लोग ये बात कह रहे हैं। आप क्या कहना चाहती है कि देश के प्रधानमंत्री को वो हक नहीं है?
देश के प्रधानमंत्री को हक है बहुसंख्यक समाज के हृदय की भावनाओं का सम्मान करना, और वो ये जानते हैं, इसलिए मैंने कहा वो भारतीय जन के मन को समझते हैं।
जी, लेकिन आरजेडी की लालू यादव ने तो रथ रोका था आडवाणी जी का, उनके बेटे कह रहे हैं कि जब बीमार पड़ोगे तो मंदिर थोड़ी जाऊंगे, अस्पताल जाना पड़ेगा तुम्हें।
लेकिन अमीश, उनको तो ये भी पता है कि जब डॉक्टर हाथ खड़ा कर देते हैं तो फिर वो यही कहते हैं राम जी से प्रार्थना कर लो तभी स्वस्थ होगे।
मैंने ये बात बोली थी तो मेरे पीछे पड़ गए थे सब लोग, लेकिन बहरहाल आपके जवाब ने उनको भी उत्तर दे दिया होगा। आ, पहले तो पूछा गया कि राम किस कमरे में राम की माँ ने राम को जना, congress के नेता ने यह बोला था। अब कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है सुना देता हूं मैं। जितेंद्र आव्हाड एनसीपी शरद पवार की पार्टी के बड़े नेता हैं, क्या कह रहे हैं सुनिए जरा।
और राम क्षत्रिय था, तो क्षत्रिय का खाना ही मांसाहारी होता है।
अमिश जी, ये कितनी छोटी सोच है कि ईश्वर और परमात्मा को भी जातियों में बांधा जा रहा है, और ऐसे पापियों की किसी बात का मैं उत्तर क्यों दूं? आप बताइए। वो अपने आप को स्वयं व्यक्त कर रहे हैं कि वो क्या है, उनकी सोच क्या है।
सही। विपक्ष इसलिए परेशान हो गया, उनको लग रहा है कि ये राम मंदिर का जो पूरा प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, इसका फायदा बीजेपी को साल 2024 के चुनाव में ना मिल जाए, कहीं पब्लिक खड़ी हो गई साथ में तो हम क्या करेंगे, परेशान, वो उनकी परेशानी भी आप समझिए। आप तो साधु हैं इसलिए मैं ये बात बोल रहा हूं आपको।
अमिश जी, पब्लिक पब्लिक जानती है, जनता जानती है, जो जनता के मन को समझते हैं, उनकी परंपरा का सम्मान करते हैं, जनता के आशीर्वाद भी उनको प्राप्त होते हैं। और आप, आपको पता है, निमंत्रण तो सबको था, निमंत्रण इस जगह के लिए नहीं। क्या राम जन्मभूमि के पक्ष में बाकी राजनीतिक पार्टियों को सामने नहीं आना चाहिए था? ये सौभाग्य वो अपना क्यों नहीं बना रहे थे? वो राम जी को गाली दे रहे थे, वो राम जी के अस्तित्व पे प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं। और अमित, सबसे बड़े दुर्भाग्य की बात है, वो हमारे जाज्वल्यमान इतिहास को मिथ कह के बदनाम करते हैं।
जी जी जी।
इससे बड़ा पाप कोई नहीं हो सकता। जो राम कृष्ण की परंपरा का विरोधी हो वो भारत का सपूत नहीं हो सकता।
बिल्कुल। एक सवाल का जवाब मैं जरूर आपसे चाहता हूं और मैं वो सवाल बाइट के जरिए दिखाऊंगा। स्वामी प्रसाद मौर्य ने हिंदू धर्म पे क्या बोला है, एक बार प्ले करते हैं।
हिंदू एक धोखा है, जिसे हम हिंदू धर्म कहते हैं वो कुछ लोगों के लिए धंधा है।
कि ये जो जो कहते हैं कि हिंदू धर्म झूठ है, ये सनातन पुरातन है। मैं एक बात और कहना चाहती हूँ, क्या इनके वक्तव्यों से सनातन का कोई नुकसान होगा अमीश? जो सनातन नहीं मिटा लंकेश की तलवार से, जो सनातन नहीं मिटा कंस की हुंकार से, वो सनातन क्या मिटेगा आज के नेताओं की बकवास से।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका साध्वी जी, आप हमारे मंच पर आई, आपने अपनी बात को रोका। बहुत बहुत अभिनंदन आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद अमीश, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।